नमस्कार, मैं अल्पना, मेरे चैनल प्यारी बिटिया रानी में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बनाऊँगी बथुए का साग। वैसे तो साग आप कई तरीके से बनाते हैं, लेकिन आज जो हम आपके लिए साग बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से। अगर आप साग बनाने में बिल्कुल आपको टाइम लगता हो तो इस तरीके से अगर आप साग बनाएँगे तो बहुत ही झटपट बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि बथुआ का पौधा हमारे घर में है। तो ये देखिए इस तरह से खेत में है, तो इसमें से हम कुछ बथुआ तोड़ लेंगे। बहुत हरा भरा बथुआ है, बिल्कुल फ्रेश बथुआ है। वैसे भी सर्दियों के सीज़न में आपको मार्केट में आसानी से बथुआ मिल जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हम इसकी जड़ नहीं उखाड़ रहे हैं, सिर्फ पत्तों को ही तोड़ रहे हैं। ये देखिए, और घर का जो बथुआ है वो बहुत फ्रेश भी है और बहुत झटपट इसकी सब्जी बनती है, पकती भी बहुत जल्दी है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हमें जितना ज़रूरत होगा उतना बथुआ हम तोड़ लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने काफ़ी बथुआ तोड़ लिया है और बथुआ तोड़ के हम आ गए अपने घर। अब हम आपको इसकी सब्जी बना के दिखाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो बथुआ है बिल्कुल हरा बथुआ है और काफ़ी मुलायम भी है। तो इसकी जो डंठल है, आपको लग रहा होगा कि ये थोड़ा सा सख्त होगी, ये सख्त नहीं है, बहुत सॉफ्ट है, बहुत मुलायम है। तो इसलिए हम इसका डंठल भी डाल देंगे। इसमें जड़ नहीं है क्योंकि इसको हमने हाथों से तोड़ा था, इसलिए जड़ की पोर्शन जो है वो हटाना नहीं है। अगर आप जब भी पत्ते वाली सब्जी लीजिए उसको थोड़ा सा अच्छी तरह से धोइए और अगर जड़ है तो जड़ को पहले अलग कर दीजिए। जड़ अलग कर देंगे तो उससे क्या होगा कि जब हम फिर बथुआ धुलेंगे तो उससे जो मिट्टी है वो पत्तों में नहीं आएगी। तो पहले आप जड़ को अलग कर दें अगर आप मार्केट से बथुआ ले आते हैं। तो ये देखिए हम बथुए को अच्छी तरह से धो के इसको छोटे-छोटे पीसेस बिल्कुल बारीक काट लेंगे और बहुत ही आसानी से बथुआ कट जाता है। बहुत मुलायम इसके पत्ते होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमने बथुआ को काट लिया और इसके डंठल को भी काट लिया, क्योंकि जो डंठल होता है बिल्कुल फाइबर से युक्त होता है, इसलिए डंठल को फेंकना नहीं है अगर मुलायम है तो। अब हम एक कुकर लेंगे और कुकर में बथुए को इस तरह से डालेंगे और बथुआ हमने डाल दिया है। इसमें थोड़ा सा लगभग एक कप पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है क्योंकि बथुए में वैसे भी पानी होता है, तो थोड़ा सा पानी हो जाएगा। तो थोड़ा सा पानी डालेंगे और डाल के इसमें थोड़ा सा एक चम्मच टेस्ट अनुसार नमक डालेंगे और डाल के ढक्कन लगा के इसको रखेंगे हम गैस में पकने के लिए। तो गैस पे हमने रख दिया है। दो सीटी आने के बाद हमारा देखिए बथुआ अच्छी तरह से पक गया है। तो ये देखिए, हो सकता है फ्रेंड्स आपको कैमरे में उतनी अच्छी तरह से ना दिख रहा हो क्योंकि इससे काफ़ी अच्छा भाप निकल रहा है, अभी गर्म है। और हम मथानी से इसको थोड़ा सा फेंटेंगे। हम मथानी से फेंट रहे हैं, आप इसको चाहें तो मिक्सी में भी डाल के मिक्सी के जार में फेंट सकते हैं, लेकिन मथानी से भी बहुत अच्छी तरह से फेंट जाएगा क्योंकि अभी बहुत बिल्कुल मुलायम हमारा बथुआ था। ये देखिए इस तरह से मथानी से फेंटने से इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा रहता है, इसलिए हम मथानी से ही फेंट रहे हैं। ये देखिए हमने फेंट दिया और जो बथुआ बिल्कुल एक सार हो गया है। अब इसमें हम तड़का लगाएंगे।
अब तड़का लगाने के लिए हमने लिया है दो प्याज मीडियम साइज़ की हमने काट के बिल्कुल बारीक तैयार कर ली है। मिर्च और पंद्रह से बीस कली लहसुन, एक इंच अदरक का टुकड़ा और एक टमाटर, हींग, हल्दी, जीरा और गरम मसाला। जो भी सामग्री हमने लिया है हमारे पास पर्याप्त है, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और एक चम्मच हमने लिया है मक्के का आटा। हमने मक्के का आटा लिया है, अगर आपके पास ना हो तो आप बेसन को भी भून के डाल सकते हैं, बाजरे का आटा भी डाल सकते हैं। अब हमने एक कढ़ाई रखी है, लोहे की कढ़ाई में इसको बनाएँगे, क्योंकि जब भी पत्ते वाली सब्ज़ी बनाइए लोहे की कढ़ाई में बनाइए। वैसे भी जो भी सब्जियाँ बनाइए अगर आपके यहाँ हो तो आप लोहे में बनाइए, क्योंकि लोहे में आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है। वैसे भी पत्ते वाली जो सब्जियाँ होती हैं उनमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है। अब तेल हमारा गर्म हो गया, उसमें एक चम्मच हम डालेंगे, बहुत छोटा चम्मच हमारा है, खड़ी धनिया साबुत और एक चौथाई चम्मच मेथी दाना। और जब ये अच्छी तरह से चटकने लगेगा तब इसमें हम डाल देंगे जीरा और डाल के इसको मिला देंगे। और जब भी पत्ते वाली सब्जी बनाइए फ्रेंड्स, थोड़ा सा लहसुन की मात्रा ज़्यादा रखिए। सर्दियों में स्पेशली अगर आप बना रहे हैं तो लहसुन की मात्रा थोड़ा ज़्यादा रखिए, उससे खाने में इसका स्वाद बहुत अच्छा रहता है। और प्याज इस तरह से डालेंगे। बाकी सारी सामग्री को भी बारी बारी डाल के इसको बिल्कुल गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। बथुआ अगर आपको मिले तो बथुआ का आप पराठा बना सकते हैं, सब्जी बना सकते हैं। अगर आप बथुए का पराठा देखना चाहते हैं तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां जाके देख सकते हैं। इसी तरह हम छोटी-छोटी चीज़ें आपको बनाना बताते हैं जो हमारे घर में पहले से बनता था और आज भी बनाते हैं बिल्कुल सरल तरीके से। अब इसमें हमने एक पिंच हींग डाल दिया है और हींग डाल के भी इसको मिला देंगे। बथुआ में विटामिन ए, बी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, कैल्शियम वैसे भी जो गठिया के पेशेंट हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो अगर आपको मिले तो आप सर्दियों में बथुआ का पराठा बनाइए, सब्जी बनाइए, रोटी बनाइए। और जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे उनको हम जो भी चीज़ें डालें उन्हें सबसे पहले देखने को मिले। और जिन्होंने किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। बने रहिए, देखते रहिए। और जो टमाटर हमने काटा था उसे भी डाल देंगे और डाल के मिलाने के बाद इसको लगभग हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। ढकने से क्या होगा, टमाटर अच्छी तरह से पक जाएंगे। पाँच मिनट हो गया है, हमारे टमाटर पक गए। हमने एक बार इसको पहले खोल के चेक कर लिया था, तो आप भी जब भी बनाइए एक बार बीच में उसको चेक ज़रूर कर लीजिए। इसमें हम डालेंगे हल्दी, हल्दी एक चम्मच, और गरम मसाला एक चम्मच। बहुत ज़्यादा मसाला नहीं डालना है, क्योंकि अगर बहुत ज़्यादा मसाले आप डालेंगे और मसाले डाल के सब्ज़ी बनाएँगे तो उससे जो बथुए का गुण है वो कम हो जाएगा। तो कोशिश करिए कम से कम मसाले में बथुए को बनाइए। और फ्रेंड्स, आप एक बार इस तरह से बथुए का साग बनाइए, बहुत ही स्वादिष्ट और टेस्टी लगता है, बहुत झटपट बन जाता है। ये देखिए सारे मसाले हमारे भुन गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे जो हमने बथुआ रखा था, ये देखिए इस तरह से डालेंगे और डाल के इसको मिलाएंगे। बथुआ हमने डाल दिया है और डाल के इसको मिला रहे हैं। बहुत गुणकारी होता है बथुआ। तो बथुए की आप सब्जी बनाइए और इसको दाल चावल के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ, नान के साथ, और अगर बाजरे की रोटी के साथ खाइए तो और टेस्टी लगता है। और जो हमने मक्के का आटा लिया था उसको भी डाल देंगे। एक साथ मक्के का आटा कभी ना डालिए, नहीं उसमें इसमें लम्स बन जाएंगे। थोड़ा सा फैला के डालिए जैसा हमने डाला था। तो जितनी हमारी सब्जी थी उस हिसाब से हमने जो मक्के का आटा लिया था पर्याप्त था। अगर आपकी सब्जी कम और ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। वैसे भी फ्रेंड्स हम घर में बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा नाप तो नहीं रखते हैं किसी चीज़ का, थोड़ा सा अंदाजे से हम डाल लेते हैं। और ये जो नमक हमने पहले भी डाला था तो नमक थोड़ा सा कम था हमारी सब्जी में, इसलिए हमने नमक डाल दिया है। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक कम और ज़्यादा कर सकते हैं, जितना नमक कम पसंद करते हो या ज़्यादा पसंद करते हो उस हिसाब से डाल सकते हैं। देखिए हमारा बथुआ कितना बिल्कुल हरा हरा, इसकी सब्जी जो है बिल्कुल हरी बनी हुई है और लोहे की कढ़ाई में बनी है तो ये और भी गुणकारी है और फ़ायदेमंद है। तो आप भी फ्रेंड्स इस तरह से बना सकते हैं घर में और बहुत झटपट। कुछ लोग पत्ते वाली सब्जी बनाने में उनको लगता है कि बहुत टाइम लगता है, इस तरह से अगर आप बनाएंगे फ्रेंड्स तो बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा और बच्चे भी इसको बहुत चाव से खाएंगे। तो बिल्कुल दिल से, मन से, प्यार से अपने बच्चों को और घर में जो भी बड़े हैं उनकी सेहत को ध्यान में रखते हुए सर्दियों में जब भी बथुआ मिले तो बथुए की आप सब्जी ज़रूर बनाइए। और फ्रेंड्स इस तरीके से बनाइए। अब इसमें हमने इसको निकाल लिया एक प्लेट में, थोड़ा सा हम इसमें घी डाल देंगे। घी डाल दीजिए या बटर हो तो बटर डाल दीजिए, बहुत अच्छा स्वाद आता है इसको। और फिर आप इसको मक्के की रोटी के साथ, नॉर्मल रोटी के साथ भी खा सकते हैं, चावल के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। तो इसी तरह हम छोटी-छोटी चीज़ें आपको बनाना बताते हैं, बने रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नई रेसिपी के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।